हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सबका Fantasy4Life के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले मैं अपना आज के लिए जो मैच रहेगा ये किस किस के बीच में, एक तरफ आपको देखने को मिलेगी यहाँ से साउथ अफ्रीका, एक तरफ है इंडिया, पहला odi. अब क्या कुछ प्रेडिक्शंस रहती है सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस, तो वीडियो को आखिर तक देखते रहना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है फटाफट से वो भी कर लो एंड हाँ, बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना ताकि आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल मिस ना कर पाओ। और Telegram Channel भी आप ज्वाइन कर सकते हो जहां पर मैं टीम सेट बाकी सब अपडेट्स वगैरह सब कुछ शेयर करने वाला हूं, तो Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो जल्दी जाके ज्वाइन कर लो। बाकी चलते ज़रा अपने भाई मैच के ऊपर। यहाँ से 1:30 रहेगी इस मैच की हेडलाइन और the vendor stadium Johannesburg में जो मैच है वो रहेगा। बाकी आ जाते हैं ज़रा अपना नेक्स्ट निकल कर वेन्यू स्टैट्स के ऊपर। और 52 मैचेस यहाँ पर खेले जा चुके हैं, 24 जीते बैटिंग फर्स्ट ने, 28 जीते बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। एंड हमने वैसे देखा कि ये एक तरीके की ना फ्लैट पिच इन्होंने बनाई थी तीसरी T20 में, क्योंकि उसी से आप थोड़ा अंदाज़ा लगा सकते हो क्योंकि सेम ग्राउंड है, वहीं पर मैच होगा पहला odi भी। तो जोहानसबर्ग की एक थोड़ी सी फ्लैट पिच देखने को मिली थी, बैटिंग अच्छी हो रही थी, फिर सेकंड बैटिंग में थोड़े से दिक्कत भी हो गई साउथ अफ्रीका की टीम की। तो आज के लिए भी जो टीम जीतती है वो, हालांकि वही वो 20 ओवर थे यहाँ पर, दोनों इनिंग के मिलाकर वो 40 ओवर, इधर एक इनिंग की 50 की है, फिर भी I think batting first करना टीम जो है ज़्यादा प्रेफर यहाँ से कर सकती है। बाकी स्कोर की बात करूँ तो भाई 300 से ऊपर यहाँ 15 बार बन चुका है, ठीक है। 52 में से 15 बार यहाँ 300 से ऊपर स्कोर है। वहीं पर 250 से 300 के बीच में 11 है, 200 से 250 के बीच में 10 है और 200 से नीचे बने हैं 16 बार। अब आ जाते हैं ज़रा प्रीवियस इनके मैचेस के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ से वही सेम चीज़ जो मैं जोहानसबर्ग के लिए रिपीट करता हूँ एंड जो हर बार होती भी है, ठीक है, जो अपनी सबसे डिफरेंशियल चीज़ रहती है <laughs> जो कहीं और आपको नहीं मिलेगी कि भाई जोहानसबर्ग में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स अच्छा करते हैं। और अगर तुमने T20 का भी देखा तो भाई पहले जो 2 विकेट आए वो भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स ने निकाल लिए यहाँ से, ठीक है। देखें यह चीज़ कि भाई लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स एकदम बढ़िया कमाल करते हैं, ठीक है, इस पिच पर। पता नहीं कैसा ग्राउंड है बट है भाई ऐसा ही है। जब साउथ अफ्रीका T20 होता था तब एरन फंगीसो मेरे को याद आ गया क्योंकि नाम पिछली बार याद नहीं था, एरन फंगीसो जोहानसबर्ग से वो विकेट निकाल लेता था, ठीक है। बिजॉन फॉर्चून यहाँ खेलना था वो विकेट निकाल लेता था। केशव महाराज यहाँ खेलने आया उसने 2 विकेट निकाल लिए थे पिछले मैच में, ठीक है। तो भाई लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स की एक अलग हिस्ट्री रही है इस ग्राउंड के साथ में। तो आज के लिए भी आपके पास में, आज तो मैं बोलूँगा दोनों टीम से, आज आपको केशव महाराज भी देखने को मिलेगा, आज आपको अक्षर पटेल भी देखने को मिलेगा। बाकी रिसेंट मैचेस की बात करें इस वेन्यू पर तो भाई 17 सितंबर को ये जो है मैच हुआ था जिसमें कि साउथ अफ्रीका ने 315 बनाए थे, 9 विकेट खोकर ऑस्ट्रेलिया 193 पर ऑल आउट हो गई थी। तो अगर आप देखोगे कि बैटिंग फर्स्ट करना यहाँ पर फ़ायदेमंद तो है, ठीक है। अभी सबसे रिसेंट टाइम रिसेंट का ही मैच है, 10 विकेट पेस के और 8 विकेट यहाँ पर आपको जो है स्पिन के देखने को मिले थे। वहीं 2 अप्रैल को मैच हुआ था, यहाँ भी साउथ अफ्रीका ने 370 बनाए, नीदरलैंड को 224 पर ऑल आउट कर दिया, 13 विकेट पेस के थे, 5 विकेट यहाँ भी स्पिन के आए थे। उसके बाद में 20 मार्च को मैच हुआ, बांग्लादेश ने बनाए 194, साउथ अफ्रीका ने 37 ओवर में वो टारगेट को चेज कर दिया था, 7 विकेट पेस और 5 विकेट थे स्पिन के। 4 अप्रैल को मैच हुआ, साउथ अफ्रीका ने बनाया 341, पाकिस्तान ने बनाए हैं 324। तो एक चीज़ यहाँ पर और देखो कि भाई पिछले 4 में से 3 मुकाबलों में यहाँ पर 300 से ऊपर का स्कोर बन गया पहले बैटिंग करते हुए। तो एक ये चीज़ भी ज़रूर साउथ अफ्रीका की भी और साथ ही साथ इंडिया के भी ध्यान में रहेगी कि भाई बैटिंग फर्स्ट करना यहाँ पर फ़ायदेमंद है। और ये जो एक छोटा सा ट्रेलर है, टीज़र बोल लो, वो T20 में देख भी लिया कि भाई बैटिंग फर्स्ट करने में फ़ायदा है यहाँ पर। उसके बाद में आते हैं ज़रा टोटल विकेट्स। तो पिछले 4 मैच में ना 43 विकेट पेसर्स के, 19 विकेट यहाँ से स्पिनर्स के हैं और जब जब लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स आए विकेट उन्होंने भी निकाल के दिया। बाकी यहाँ से 8 विकेट स्पिन के फर्स्ट में है और सेकंड इनिंग स्पिन के रहते 11 में। वहीं फर्स्ट इनिंग पेसर्स 23 और सेकंड इनिंग पेसर्स के हैं भाई 20 विकेट। तो पेसर्स ऑब्वियसली अच्छा करते हैं, स्पिनर्स डिसेंट करते हैं, तो ले सकते हो एक दो स्पिनर्स को, बट बहुत ज़्यादा स्पिनर्स को मत भर लेना। की तरफ से रीजा हेंड्रिक्स और टोनी डिजोर्जियो जो है वो ओपन करते हुए आपको दिख सकते हैं। आज इसमें रीजा हेंड्रिक्स एज ऑब्वियस भाई ये अच्छा करता है, ठीक है, जब भी odi होते हैं उसमें भी यहाँ से काफ़ी कंसिस्टेंट रहता है। odi के जो स्कोर्स है रीजा हेंड्रिक्स के, टोनी डी जोर्जियो आप जो देख रहे हो ये है इसका लीस्ट स्कोर्स, क्योंकि इसने भाई मैचेस खेले नहीं है, ठीक है, इसने सिर्फ 2 ही मैचेस खेले हुए हैं साउथ अफ्रीका की odi team से। तो यहाँ पर मैं इसके जो है लीस्ट स्कोर्स लिख रहा हूँ, जो अभी इसने रिसेंटली में साउथ अफ्रीका की तरफ से साउथ अफ्रीका डोमेस्टिक में खेले ना, 68, 143, 32, 40 अच्छे हैं। 2 मैच में जल्दी आउट हुआ है, बल्कि 4 मैच काफ़ी ज़्यादा बेहतर और डिसेंट बैटर है। ग्रैंड लीग में ज़रूर आप एक CVC Tony de Zorzi को जो यहाँ से करके चल सकते हो and even mini grand league वगैरह टीम्स में ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग में लेना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, बट अगर रिस्क लेने का मन करे भाई एज ऑप्शन तो आपके पास में है। Right hand left hand batting combination है इनके पास में। उसके बाद में आता है डसन अगेंस्ट इंडिया, बहुत बढ़िया खेलता है। रिसेंट फॉर्म आपको वर्ल्ड कप में भी ठीक ठाक सा दिखाता है, इसका ज़्यादा अच्छा नहीं बट डिसेंट रहा था। उसके बाद में यहाँ से एडन मार्करम है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करता हुआ नजर आ जाएगा क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर्स भी है इंडियन टीम में आज के लिए, उस वजह से। उसके बाद में हेनरिच क्लासन है, बैटिंग फर्स्ट तो आपको पता है कि बेहतर करके जा सकता है, बैटिंग सेकंड में भी कुछ अच्छा करके जाए, कुछ अच्छा नहीं, बट बैटिंग फर्स्ट में ज़रूर आप हेनरिच क्लासन को ऐसा कंसिडर कर सकते हो। वहीं पर आते हैं डेविड मिलर की बारी, थोड़ा सा नीचे है बैटिंग ऑर्डर में, बट अब odi है तो मैं बिल्कुल भाई प्रेफर कर सकता हूँ छठे नंबर को बैटर को भी। एंड यहाँ से डेविड मिलर का ज़रा आगे बात करेंगे क्या स्टैट्स है, उसके बेसिस पर देखते हैं लेना है कि नहीं लेना है। एंडाइल फेलुको बॉलिंग करता हुआ नजर आ जाएगा, बैटिंग भी बल्ला घुमा सकता है भाई, टिक की बैटिंग भी कर सकता है, रन भी अगर ज़रूरत पड़ी तो बना देगा। बाकी रिसेंट फॉर्म भी देखोगे तो कुछ ऐसा ही है, 38 रन एक विकेट, 39 रन एक विकेट, ये दो मैचेस में ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं है। उसके बाद में यहाँ से वियान मल्डर है, राइट हैंड बैट है, राइट आर्म मीडियम आपको बॉलिंग करता हुआ नजर आएगा। इसके अगर हम रिसेंट फॉर्म की बात करें, तो ज़्यादा कुछ खास तो नहीं है। 3 विकेट, 1 विकेट और 1 विकेट निकाल रखा है, डिसेंट है। Nandre Burger left arm pacer, अब यहाँ भी आप लीस्ट स्कोर्स ही देख रहे हो, ठीक है, ध्यान रखना। 3 विकेट, 6 विकेट, 2 विकेट और 1 विकेट है यहाँ से। और 2 मैच ऐसे भी है जिसमें 0-0 विकेट्स निकाल रखे हैं, क्योंकि नांद्रे बर्गर भी ऐसा है जो खेला नहीं है अभी साउथ अफ्रीका के लिए, जहाँ तक मेरे को याद है तो नहीं खेला है, खेला भी होगा तो शायद एक मैच। उसके बाद में यहाँ से केशव महाराज है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स। अब केशव महाराज या शामसी कोई एक खेलता हुआ दिख सकता है, या फिर केशव महाराज सॉरी शामसी या फिर वियाम मल्डर आपको कोई एक खेलता हुआ दिख सकता है, ठीक है। अब odi है तो मैं प्रेफर करूंगा यहाँ से केशव महाराज को, अच्छी बॉलिंग करते हुए केशव महाराज odi मैचेस में अब बेहतर है, और रिसेंट फॉर्म भी आपको देखकर अंदाज़ा लग ही जाएगा। बाकी लिजार्ड विलियम्स ने 2 मैचेस खेलने भाई, देखो 2 विकेट और 1 विकेट इसने निकाल रखे हैं। तो यह है साउथ अफ्रीका की तरफ से प्लेइंग 11, जिसमें अगर हम बॉलर्स की बात करें तो Lizaad Williams, Keshav Maharaj, Nandre Burger, Wiaan Mulder, उसके बाद में एंडाइल फेलिक्वायो, एंड यहाँ से जो 6th bowler रहेगा वो यहाँ से एडन मार्करम। तो भाई कुल मिलाकर यही 6 बॉलर्स है टीम के पास में, सातवां तो कोई बनता ही नहीं है यहाँ से। रीजा हेंड्रिक्स है but I don't think bowling कराएगा। मार्करम, फेलुक्वायो, मल्डर, बर्गर और महाराज और यहाँ से विलियम्स आपको बॉलिंग कराते नजर आ सकते हैं। उसके बाद में आते हैं ज़रा नेक्स्ट निकल कर बेंच प्लेयर्स के ऊपर। तबरेज़ शम्सी है, अच्छे फॉर्म है, विकेट्स वगैरह ऑब्वियसली निकाल देगा, 1 से 2 विकेट एटलीस्ट एक तो निकाल देगा, 2 की तो मैं बोलूँ गारंटी नहीं है यहाँ से शम्सी की। उसके बाद में यहाँ से काइल वेरेन है, अरे ये अरुण कहाँ से आ गया, इसको हटाओ। 111 स्कोर था, ये लगता है बीच में टाइपिंग में गूगल वालों की गलती है, ऑटो करेक्ट कर देते हैं आराम कर लो। 36, 56, 19, 4 और 101 इसका जो है लीस्ट स्कोर्स आपको देखने को मिलते हैं अभी रिसेंट में। बाकी यहाँ से बड़ा अजीब सा नाम है, राइट आर्म मीडियम जी अटक गए भाई। बाकी इसके जो लीस्ट विकेट्स है ना वो काफ़ी ज़्यादा, नाम कैसा भी हो प्लेयर ज़बरदस्त बढ़िया है, इम्पैक्ट डाल सकता है। अगर आ गया ना पहले मैच में ही खेलने तो ज़रूर ध्यान रखना, जीएल वगैरह की टीम्स में आप ट्राई कर सकते हो इन केस अगर इसका डेब्यू हो जाता है तो। बाकी ओटनील बार्टमैन है, 3 इसने खेले हैं, 0, 1 और 2 विकेट निकाल रखे हैं, लिस्ट ही है इसके विकेट्स भी। उसके बाद में आता है इंडियन टीम की जो हमारी प्लेइंग 11 यहाँ से आपको देखने को मिलती है, तो उसमें भाई साई सुदर्शन और गायकवाड़ आपको ओपन करते नजर आ सकते हैं, क्योंकि और कोई ओपनर है नहीं। एक तरफ तो गायकवाड़ है, दूसरी तरफ आपको कोई भी यहाँ से जो है देखने को मिलता नहीं है, तो साई सुदर्शन रहेगा। अगर रिसेंट के देखो मैं 50 ओवर वाले जो मैचेस हैं साई सुदर्शन के, उनकी बात करूँ तो भाई 21, 12, 15, 8 और 125 ऐसे ही कुछ स्कोर रहे हैं। बट ओवरऑल साई सुदर्शन ने पिछले कुछ महीनों में रन्स वगैरह ठीक ठाक से बनाए, ठीक है। उसके अलावा यहाँ से गायकवाड़ है, ये भाई बिल्कुल आज के लिए तो रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, थोड़ा टिक्कर भी खेलेगा। बाकी अब तक गायकवाड़ ने 4 जो है odi मैचेस खेले जिसमें एक ही स्कोर अच्छा, 3 बार गायकवाड़ जो है यहाँ से फ्लॉप हुआ है। तिलक वर्मा ने एक ही मैच खेला है odi का, 5 रन 0 विकेट थे। उसके बाद में श्रेयस अय्यर में पता है कि भाई श्रेयस अय्यर odi में ड्रॉप करने वाला खिलाड़ी नहीं है, T20 में हम चाहे रिस्क ले रहे थे श्रेयस अय्यर के ऊपर ड्रॉप करने का, बट odi में नहीं कर सकते हैं। श्रेयस अय्यर CVC option बनता है और odi में तो जब भी खेलता है। उसके बाद में same goes for KL Rahul, ODI में काफ़ी ज़्यादा बेहतर करता है, एक CVC option रहता है, विकेट कीपर में मश्क बनेगा। उसके बाद में आता है रिंकू सिंह के ऊपर। अब मेरे को देखना है रिंकू सिंह यहाँ से भाई कैसा करता है कैसा नहीं, ठीक है। पहले मैच में यहाँ से क्या odi के अकॉर्डिंग क्या एडजस्ट करता है रिंकू सिंह, तो शायद मैं इस मैच में उतना ज़्यादा प्रेफर नहीं करूंगा रिंकू सिंह को लेना। हो सकता है भाई लास्ट में आकर वही 30-40 रन की पारी यहाँ से खेल जाए, बट स्टिल थोड़ा सा डाउट रहेगा रिंकू सिंह के ऊपर। उसके बाद में है यहाँ से अक्षर पटेल, काफ़ी इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं एज अ स्पिनर। आपके पास में कुलदीप यादव और यहाँ से अक्षर पटेल है आज के लिए, और इंपॉर्टेंट तो दोनों ही बनते हैं, दोनों को रख पाओ तो भाई दोनों को बिल्कुल मैं बोलूँगा रख कर चल सकते हो। अदरवाइज कुलदीप तो मस्ट है, odi मैचेस में अच्छा कर रहा है। चहल को मौका मिलने के चांस मेरे को कम लगते हैं यहाँ से। अगर चहल आएगा तो फिर भाई 3 स्पिनर्स की टीम करेगी क्या, ठीक है, फिर उस केस में इनको किसी एक को बैठाना पड़ेगा। बाकी अर्शदीप है, 2 odi मैचेस खेला है, विकेटलेस है। आवेश खान ने भाई इतने odi मैचेस खेले हैं, आज तक सिर्फ एक बार 3 विकेट निकाले हैं, बाकी टाइम में विकेटलेस। और मुकेश कुमार ने यहाँ से 3 odi मैचेस खेले हैं, 3 विकेट 0 और 1 विकेट यहाँ से आपको जो है इसका देखने को मिलता है। तीनों बॉलर्स एकदम ही ऐसे हैं जिन्होंने खेल कर भी कुछ अभी तक ज़्यादा उखाड़ा नहीं है, तो ये सीरीज़ इन्हीं के लिए रहेगी। बाकी उतने मैं बोलूँगा कुछ ज़्यादा खास बॉलर्स हैं नहीं इंडिया के पास में। मिडल ओवर्स फिर भी अक्षर पटेल और हो सकता है कुलदीप यादव यहाँ से संभाल ले, बट जो शुरुआती और डेथ ओवर्स है ना वो उतने ज़्यादा मेरे को कुछ इंडियन टीम के बॉलर्स लग नहीं रहे हैं। तो हो सकता है भाई साउथ अफ्रीका अगर पहले बैटिंग करने आ गई तो वो बढ़िया वाला एक स्कोर जड़ कर ही जाएंगे। और उसके बाद में बेंच प्लेयर्स की बात करें तो संजू सैमसन, रजत पाटीदार है इधर से। हो सकता है देखो रजत पाटीदार को मौका मिल जाए रिंकू सिंह की जगह पर, ठीक है, या फिर संजू सैमसन को रिंकू सिंह की जगह पर खिलाया जाए, ये पॉसिबिलिटी बिल्कुल है, ये यहाँ से चीज़ रहेगी। और इवन ये भी हो सकता है संजू सैमसन या फिर तिलक वर्मा किसी एक को यहाँ से मौका दिया जाए, ठीक है, क्योंकि संजू सैमसन मेरे को लगता है खेलेगा तो सही, मैंने इसलिए नहीं लिखा है कि भाई किसकी जगह आएगा, तिलक वर्मा या फिर रिंकू सिंह, ठीक है, किसी एक की जगह पर आपको संजू सैमसन खेलता हुआ दिखेगा। और संजू सैमसन odi में अच्छा खेलता है, ठीक है, मैं बुराई नहीं करूंगा भाई बिल्कुल भी। 51 36 30 not out है, 86 15, एक दो स्कोर है जो ख़राब है, उसमें भी एक बार तो not out ही गया था, बट ओवरऑल यहाँ से संजू सैमसन का स्कोर काफ़ी ठीक है। उसके बाद में हो जाता है रजत पाटीदार। रजत पाटीदार ने जो रिसेंट मैचेस खेले हैं ना 50 ओवर वाले, स्कोर बा बहुत बढ़िया, एक बार 0 पर गया, वरना 73 77 31 70 64 का स्कोर है। उसके बाद में आते हैं Washington Sundar, left hand bat, off break bowler. Recent कुछ ज़्यादा खास सुंदर का देखने को मिलता नहीं है। चहल की बात करें भाई, चहल ने एकदम धुआं उठा रखा है पिछले जितने भी इसके रिसेंट मैचेस रहे हैं, अभी जो हरियाणा की तरफ से खेल रहा था। वहीं पर आकाशदीप है, इनको शामिल कर लिया गया दीपक चहर की जगह पर, क्योंकि दीपक चहर बाहर हो गया है, वो अनअवेलेबल है ODIs के लिए, तो उस वजह से आकाशदीप को शामिल किया गया। इनके रिसेंट फॉर्म आप देखोगे 3 3 1 1 2 विकेट है यहाँ से। तो ये रहते भाई हमारे कुछ जो बेंच प्लेयर्स है। बाकी देखो इधर से बॉलिंग मुकेश, कुलदीप, आवेश, अर्शदीप और यहाँ से अक्षर पटेल, 5 हो गए बॉलर्स। और I think 5 bowler से ही बॉलिंग होगी। छठा बॉलर अगर कोई यूज़ हो सकता है वो होगा तिलक वर्मा, ठीक है, वरना यहाँ से चांस कम है। तो प्रॉपर 5 बॉलर आपको यूज़ होते हुए दिख सकते हैं। उसके बाद में आते हैं वेन्यू स्टैट्स के ऊपर। 8 मैचेस खेले हैं इंडियन टीम ने इस ग्राउंड पर, 3 जीते हैं, 5 मैचेस हारे, तो कोई अच्छी हिस्ट्री तो रही नहीं है। और वहीं पर अगर मैं इनकी बात करूँ तो भाई इनका बहुत बढ़िया है, ठीक है, इन्होंने 40 में से 30 जीते हैं और 10 ही मैच ऐसे हैं जो अब तक ये हारे हुए हैं। तो भाई रिकॉर्ड इनका जो है काफ़ी ज़्यादा बेहतर जो है देखने को मिल जाता है।
वेन्यू पर। उसके बाद में रन्स की बात करें तो सबसे ऊपर नाम आता है यहाँ से डेविड मिलर का, 10 मैच में 374 रन है, 62 का एवरेज है यहाँ से मिलर का। बट ध्यान रखना 10 में से 4 बार not out भी रहा है, एवरेज इसीलिए बढ़ा हुआ है, वहीं कहीं 62 के एवरेज पे फिदा हो जाओ, ठीक है। 10 मैच में 374 रन है। एडन मार्करम 4 मैच में 329, ये रिकॉर्ड है कुछ बढ़िया वाला, 4 मैच में 329, एक ही बार 175 बना दिए थे मार्करम ने इस ग्राउंड पर। और उसके बाद में डसन है, 7 मैच में 178, 35 का एवरेज है। फेलुक्वायो की बात करूँ भाई, 6 मैच में 102 फेलुक्वायो के नाम भी, और क्लासन ने 4 मैच में 88 बनाए हुए हैं। तो ये रहते हैं हमारे जो वेन्यू लीडर्स हैं। क्लासन ज़्यादा कुछ खास नहीं किया है, फेलुक्वायो बट ठीक है, बैटिंग में वैसे बहुत नीचे है, कोई दिक्कत नहीं है। डसन ठीक ठाक किया हुआ है, मार्करम ने अच्छा किया हुआ है। मिलर की बात करूँ, मिलर ने वो जो अपना काम है भाई वो ठीक किया, लास्ट में आके मैचेस फिनिश, हाँ वो ठीक किया है मिलर ने, कोई दिक्कत नहीं है। फेलुक्वायो ने 7 मैच में 8 विकेट निकाल रखे हैं इस ग्राउंड पर। केशव महाराज के 2 मैच में 4 विकेट्स है, और शमसी के इस मैच में यहाँ पर शमसी के इस ग्राउंड पर 4 मैच में 4 विकेट्स देखने को मिलते हैं। उसके बाद में आते हैं सीधा हेड टू हेड के ऊपर, तो भाई इंडिया थोड़ा सा पीछे है, थोड़ा नहीं काफ़ी पीछे। 91 मैचेस में से 85 जो है साउथ अफ्रीका जीत पाई है, और 38 मैचेस अब तक सिर्फ इंडिया ने जीते हैं, और उसमें भी फिर 3 मैच यहाँ से नो रिजल्ट आ जाते हैं। तो इंडिया थोड़ा सा इस स्टैट्स को ऊपर ले जाना चाहिए अभी odi सीरीज जीत के। वहीं अगर रन्स की बात करें तो फिर मिलर का नाम ऊपर है, 25 मैच में हालांकि रन सिर्फ 500 ही है मिलर के, ठीक है। मिलर ने odi मैचेस में ज़्यादा अच्छा नहीं किया इंडिया के अगेंस्ट में, अगर मैं बात करूँ तो 25 मैच में 500 रन इवन एक फिनिशर के लिए बहुत कम होते हैं। उसके बाद में श्रेयस अय्यर है, 9 मैच में 370, देखो श्रेयस अय्यर के 52 का एवरेज है श्रेयस अय्यर का, काफ़ी अच्छा करता है। उसके बाद में मार्करम 13 मैच में 280, 23 का एवरेज है, ठीक ठाक ही कर रखा है, ज़्यादा अच्छा तो नहीं है आप, बट वेन्यू पर है तो भाई लेकर तो ज़रूर चलेंगे मार्करम के साथ साथ बॉलिंग भी डालेगा। उसके बाद में यहाँ से डसन है, डसन अच्छा करता है अगेंस्ट इंडिया, 5 मैच में 253 रन है डसन के नाम। और एवरेज पे मत जाना, ओवरऑल वैसे अगर एवरेज निकालोगे तो हर मैच में 50 मार दिया, ये समझ के चलो। उसके बाद में क्लासन है, 8 मैच में 249, 41 का एवरेज, तो भाई मिलर की जगह क्लासन ज़्यादा सही है अपने लिए आज के, ठीक है। उसके बाद में आते हैं ज़रा अपना नेक्स्ट निकल कर बॉलिंग सेक्शन, तो कुलदीप यादव तो भाई एकदम छा गया, इसको साउथ अफ्रीका दिख जाए अच्छे विकेट निकाल रहे तो 11 मैच में 26 विकेट है कुलदीप यादव के, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। मतलब ये एवरेज स्ट्राइक रेट देखो 20 का है, बहुत ही कम देखने को मिलता है odi में, वरना ऐसा हो गया 15 का एवरेज हो, 20 का स्ट्राइक रेट हो। उसके बाद में फेलुक्वायो 10 मैच में 10 विकेट, शमसी है 7 मैच में 6 विकेट, वरना बाकियों का देखो तो एवरेज स्ट्राइक रेट कितना ज़्यादा है, स्पेशली साउथ अफ्रीका वालों का। केशव महाराज के 6 मैच में 5 विकेट्स है, वॉशिंगटन सुंदर ने 2 मैच में 3 विकेट निकाल रखे हैं, ठीक है। तो बॉलर्स की कहानी यही समाप्त हो जाती है। अब आ जाते हैं ज़रा अपनी टीम के ऊपर, आज के लिए जो टीम है वो क्या रह सकता है। देखो मैंने क्लासन को रखा है, मैंने यहाँ से राहुल को पिक किया है।
उसके बाद में बैटर सेक्शन में डसन है, हेंड्रिक्स है, श्रेयस अय्यर, उसके बाद में गायकवाड़ हो जाते हैं, एडन मार्करम, फेलुक्वायो, कैप्टन है श्रेयस अय्यर, वाइस कैप्टन क्या है मार्करम को। अब मैंने यहाँ से क्या है कि महाराज के अलावा और किसी बॉलर को पिक किया नहीं, ठीक है। अगर आप देखोगे लिजार्ड विलियम्स वगैरह को नहीं रखा तो फिर मैंने फेलुक्वायो को यहाँ से रख लिया। बाकी चाहो तो आप फेलुक्वायो की जगह पर जा सकते हो किसी और के साथ में बड़ी ईजिली, लाइक शामसी अगर खेलता है तो पिक कर सकते हो। लिजार्ड विलियम्स आपके पास में एक अच्छा ऑप्शन बन जाता है यहाँ से पिक करने के लिए। नांद्रे बर्गर ने भी ठीक बॉलिंग की थी पहले मैच में, जब T20 में उसका डेब्यू हुआ, हाँ तो ले सकते हो अगर रखना है तो। बाकी यहाँ से कुलदीप यादव और मुकेश कुमार को रखा है। बाकी अगर team की बात करें, sorry vice captain captain है अय्यर, वाइस कैप्टन है मार्करम। बाकी ज़्यादा सेफ में तो कैप्टन मार्करम और वाइस कैप्टन अय्यर या फिर वाइस कैप्टन राहुल एक अच्छा ऑप्शन बनता है। बाकी देखो बॉलर्स मैं बोलूँगा साउथ अफ्रीका के पास में भी शुरुआत के बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है, तो गायकवाड़ और साई सुदर्शन का कॉम्बिनेशन भी आप यहाँ से जो है एक CVC के लिए ट्राई कर सकते हो आपकी ग्रैंड लीग की टीम्स में। तो ये जाती है अभी के लिए team एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाफट से कर लो। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।